हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हिना मास्क। इसके लिए मैंने एक पैकेट नूपुर हिना लिया है। इसे मैं लोहे की कढ़ाई में डाल दूँगी। साथ में मैं एक पतीली में थोड़ा सा पानी गर्म करूँगी और इस खौलते हुए पानी में मैं डालूँगी ग्रीन टी। आप चाहे तो नॉर्मल टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से खुलाने देंगे। जब कलर आ जाए तो हमें बंद करनी है ये ग्रीन टी और इसे ठंडा होने के लिए रखना है। जब ये गुनगुनी हो जाए तो हम इसे छानेंगे और अपनी लोहे की कढ़ाई में डाल देंगे। और हाँ, इस छनी हुई ग्रीन टी को फेंकिएगा मत फ्रेंड्स, इसे डालिए अपने प्लांट्स में, क्योंकि ये बहुत बढ़िया खाद का काम करती है। मैं अक्सर इसका इस्तेमाल अपने पौधों के लिए करती हूँ। अब हम अपने हिना के पेस्ट को दो घंटे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। दो घंटे बीत चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे एक एग। अगर आप एग का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इसमें नारियल का तेल डाल सकते हैं। एग से ये इस पैक में बढ़िया बाइंडिंग आती है और बालों में भी ये अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाती है और बालों को काफ़ी स्मूथ करती है। बहुत से लोग एग का इस्तेमाल इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि एग से एक बुरी स्मेल आती है, जो कि बिल्कुल सही बात है। तो इसके लिए भी मेरे पास एक इलाज है, क्योंकि मैं अपने पैक में डालती हूँ एक इसेंशियल ऑयल। आप अपनी पसंद का कोई डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे ट्री ट्री ऑयल लिया है। इसकी कुछ बूंदें हम इस पैक में डाल देंगे और फिर अच्छे से मिलाएँगे। ट्री ट्री ऑयल बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है। ये डेंड्रफ रोकने में काम आता है और साथ में कुछ और इन्फेक्शन जो बालों में होते हैं बरसात के दिनों में या बारिश के कारण, तो उससे भी रक्षा करता है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना बढ़िया पैक बन गया है। ये बिल्कुल भी ली, लीकी नहीं है। बालों पे अच्छी तरह से ये सेट हो जाता है। एग डालने का यही फ़ायदा होता है कि ये बालों को अच्छे से पकड़ता है।